के जनरल सेक्टरी, साबका चीफ सेक्टरी, जनाब पिछे बगाया जी, यहां बैठे हमारे, बैठो बैठो भाई, खड़ा क्यों हो, बैठो पुर्सी आए, बैठो खड़ा रहने से क्या पाई? बैठे हमारे एक्सिविंग के परदान बोदराज भगर जी, हमारे जन्हों ने अजादी के बाद से रही, जम्मु किश्मीर में इनका एक बहुत बड़ा इंपार्टन रोड रहा है, तो मुझे आज बहुत खुशी हो रही है, कि शफी साहब आज इस पार्टी का अपनी पार्टी का हिस्सा बन रहे है, कि मैं सबसे पहले अलताव साहब को रुकर्स्ट करूँगा, कि वो शफी साहब को पार्टी में शामिल परवाद रही है, मैं थोड़ा पिछा था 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 अब रेले कमे से, पहले अब पहले, पैले फेर एक पोटो ग्राफ देलेंगे, पोटो ग्राफ देलेंगे, kilowनि के पाकी, अब आप जने के देलें के देला हमाद मे 46% मुथ लास यत मत अएधिनु श्रॉप आधि Josei नोग संवेहां सब्सक्राटीन खगेन ऑन श्रॉप रखे क्या में रेखित सब्सक्राओं मुथित है मैं नीचे रिखने प्रिजिदेंट और जम्हों किश्मीर अपनी पार्टी के सेनियर ओदेवाराइट मैं आज यहां इलान करता हूँ प्रेस के सामने मेरे साथ ही यहां सब नहीं पहुँच पाए प्रोग्राम रखा था जन्वरी में उसकी वज़ा से हमारे जो पार्टी के सिप्रीमों है इनको बाहर जाना पड़ा तो प्रोग्राम में चौर नहीं हुआ आज हमने जल्दी जल्दी में थोड़ा से किया है मुझे पता कई मेरे वर्कर जो है वो नाराज हो जाएंगे चुको उनको यहां नहीं ला सके जो बात इनके दिल में है वो इनके जबान पर है इन्होंने लोगों को वक्तन वक्तन अच्छी तरह से समझाया कि हमने क्या करना, हम क्या कर सकते हैं, बाकि जो लीडर हैं, उनके टनल पार एक, उनका स्टेटमेंट है, टनल के इस पार वो चेंज होते जाते हैं और दिली तक वो बिल्कुल जीरो हो जाते हैं, तो इसलिए हमने ये सोच समझ कर फैसला किया है, इस जम्मू किश्मीर का अग इसको क्या मिलता ये नहीं सोचना हमने पार्टी के लिए क्राम करना है पार्टी आगे बढ़नी चाहिए इससे ज्यादा इस वास में कुछ नहीं बोलूँगा तो मैं आप से शमा चाहता हूं कोई गल्ती ही हो तो मुझे वापके लिगा सुख्रिया आपने रिक्ष्ट करूगा शिर्योता बुखारी जीस से के वो तो मैं देगा तो मैं देगा इजिये पार्टी में अगे लाम इजए ते झाल फैसलिए इससलेस बोलूआकि देटिया एंटियां अगे लाम आगे सब उचल सेगरेटरी और मेरे वालिट समाँ बकाया साथ जो मैंचीद सिंग जी हमारे वाइस प्रविंचल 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 पर तकीर नाथ जी बाकी मेरे सीनियर सभी साथी और आज की इस तक्रीफ है जो मेमाद हैं जिन्होंने आज जोईन किया मेरा चोटा बाई बाई बेलकुल चोटा काम है हम तो हम उमर हैं दोनों महमत चपी शेक साथ के फर्जन है आप जो इनके साथ आज यहां साथी आए हैं आप सबको आदाब नमस्ताब असलाम अलेकर आज जब शेक महमत चपी साथ ने हमें जॉइन किया है मुझे ऐसा लगता है कि इस पार्टी को एक उस आदमी की एडवाइज भी मिलेगी जिसका एक सियासी तज़र्वाइब है वो शेकुर्द रामान साथ है अगर्चे वो हमारी पार्टी के मेंबर डिरेक्ली नहीं बने हैं लेकन एक वालत समा फिगर वो भी है जिसकी हम सब इज़त करते हैं इस जमात में इन्शालला इनकी जॉइनिंग एक नेक फाल होगा रियासत जो प्राणी रियासत थी उसके जमो कश्मीर के रिये एक नेक फाल होगा और यस जमात के लिए श.वी साथ में आते हैं तो मोका मिलता है जब साति आते हैं जमात में साती आते हैं तो मोका मिलता है दिल की बात करने को बी. अबल तो मैं शुकर गुजार हूं हंदुस्तान के होम मिनिस्टर का और अपने लेटनर गावर्नर का भी कि हमारी दोहाई जो चीखो पुकार हमारे लोगों की थी जिसकी हमने भी बहुत तर्जमानी थी दिली गए दिली में मिले यहां मिले सबसे मिले वो जो एक डिमॉलेशन का ड्राइव था जिसे हम कहते थे क्या पीला पंजा क्या क्या नाम दे रहे थे कभी कहते थे बुल्डोजर बाबा कभी कोई बादा नाम दे थे उससे कुछ रहत लिए मैं शुकरिया उनको करता हूँ देर आये दोरस आये शायद उनको कहीं दिल्लों में लगा कि ये चीको को खार लोगों की जो है इजाइज है और उन्होंने इस पे हॉल्ड लगाया लेकिन एक चीज बांद होती है दूसरी चीज शुरू होती है जैसे कसम खा रहती है दिल्ली ने कि जमू कश्मीर के लोगों को परिशान ही करना है मुझे समझ नहीं आता है मेरे सामने यहां पार्टी के बाहर यहां बाजपा के सदर रहते हैं पता नहीं इन दिवारों से आवाजें जाएंगी भी उन तक पहुंचेंगी भी लेकिन मैं उन तक भी आवाजें पहुंचाना चाहता हूं और दिली के एवानों तक भी आवाजें पहुंचाना चाहता हूं कि बाजपावालो आपको इन लोगों के पास जाना है ठीक है महिना नहीं दो मेना नहीं तीन मेना नहीं चार मेना नहीं पांच मेना नहीं छटे मेने में तो जाओगे कभी मैं देखता हूँ नहर पे क्या वो लोग कर रहे होते हैं इंसान का दिल तूट जाता है उस वकित इंसान कहता है मैं अपने कबड़े फाट हूँ या रियाडी या इसी तरह आप बाकी जगा क्या कर रहे हो या ये जुल्म किस पे कहते हो हमारी डेड बाडी पे एक जगा फिर दूसरे तिन रियाडी में होता है अब अगर वो बीला पंजाब बंद किया अब ये प्रापर्टी टेक्स ये क्या है बाजपावालो मशावरत होनी चाहे थी प्रापर्टी टेक्स लगना है किस पे हमें ये भी पता है ये गरीब पे नहीं लगेगा लगेगा तो जमू कश्मीर के वासियों पे ही यहां पहले मैंने आपको पहले भी खा यहां कौन अमीर है अगर ये लोग जो आज बरसर एक्तिदार है उनको ये लगता है कि गर जिसके पास है वो अमीर है तो फिर जमू कश्मीर में हर एक पास गर है ये बिहार ओडीसा तो है नहीं कि जहां लोग सड़कूं पे सोते हैं ये तो खुदा की देन है माता वैश्नव देवी की देन है कि यहां गर सब के पास है कोई बुका नहीं सोता है तो क्या हम मानेंगे कि ये सब लोग अमीर हैं राफर्टी टेक्स रही कोई तो मशावरत करो कोई इस सरकार तो आगे बनने ही वाली है आपको क्या लगता है सब खत्म करना है इसी दोर में सब जितनी सक्तियां करनी है जमू कश्मीर के लोगों पे इसी दोर में करना है क्या आप लोगों को लगता है आप लोगों ने हमें फता किया है क्या हम गुलाम को हम है कोई मैं इसके साथ ये भी वाज़े करना चाहता हूँ कल मैंने किसी का बयान सुना मैं निंद्या करता हूँ उस बयान की जो किसी के ने कहा ता है पर्मट। यह चीजे आएची ज सर्कार होती है। अच को सर्कार पर्मट। चीजे एक कि टूनीवी तरफ करती है। लेकिन मशावरत लोगों से नहीं मशावरत तर होगों करता है। मैं अपने लोगों को एक आस वाशिंद न चाहता हूं। голएत कम टाम है। यह सब डेसीजन्स रिवी होंगे, एजा नहीं है कि यह डेसीजन्स ऐसे ही चलने दिए जाएंगे, लेकिन हमें इस वकत हुशार रहना चाहिए, हमें कुछ अनासर इसमें भी परेशान करने की कोश्च करते हैं, यही देखिये ना, किसी ने कहा जजियाग ठाक से, मैं बिल्कुल इस चीज की निंद्या करता हूँ, जिस तरीके से इन्होंने लगाया, लगाना नहीं चाहेता है, जुरत होगी, कल को जो इलेक्टिट सरकार आएगी, वो फैसला करेगी, इलेक्टिट सरकारों का काम है, आप लोग क्या करते हुए, मेरा जमू कश्मीर के लोगों से आज डिरेक्ली एक अपील करता हूँ, आप मुदेद रहिए, आपस में इतिफाक रखे, जमू और कश्मीर के लोग आपस में इतिधात रखे, आपके लिए एक पुल बना हुआ है, वो अपनी पार्टि की सूरत में बना हुआ है, अपनी पार्टि आपके खकूक का तहफूस करेगी और जहां पर अपनी पार्टि काम्याब आज नहीं होगी, कल जिस वक्त अपनी पार्टि की सरकार होगी, इन सब चीजों पर रहूँ होगा, ये चीज़ें चलने नहीं दी जाएंगी, यहां बहुत सारे डिसीजिजिन ऐसे किये गें, जो लोग उनके मफाद में नहीं है, मुझे उमीद है कि आप इस पार्टि को बरपूर सपोर्ट करोगे, और एक मजबूत सरकार ताके कल ये पार्टि बना सके, जिस पे इसको किसी पे डिपेंडन्ट ना होना पड़े, तब ही ये चीज़ें सब दूर की जा सकती है, मुझे लगता है, आज जमू वासियों को भी समझ आई होगी, जिस जमाद को वो सपोर्ट कर रहते, वो जमाद उनकी खैर खा नहीं है, वो जमाद होई नहीं सकती है जमू की खैर का, जिस तरीके से वो लोगों को परेशान करें, हम तो नहीं समझ सकते हैं कि ऐसी जमाद की जी कहीं पे भी लोगों के खैर का नहीं है, अलवाज के साथ मैं आप प्रेस के नमाइंदू का,